हालो दोस्तो में मंत आ गया और में मंत एक ऐसा मांथ होता है जो मंत में आपको हीट अड़ होट फोन का बारीज लगता है क्योंकि इस मंत में काफी सरा नया नया फौन लॉन्च होता है सीरीज वाए सर उसका सब कुछ नया फौन जो इस सल भी लॉन्च होने जा रहा है MWC की बाद किया जाए तो उसका बाद में मान्थ ऐसा मान्थ है जिस मान्थ में आपको काफी आच्छा अच्छा फोन लांच होने देखने को मिलेगा तो आज हम तुम लोग को यही बोलने बाला हो By the way, Tech7 channel से मैं सौमराट अगर आप लोग को पर तुम लोग के इवडिया भी आच्छा लाग रहे है तो वीडियो को जोलो लाइक करना रहे है एक लाइक देने पर मुझको रोटीशन मिलता है उसका साथ चैनल में नया होने पर चैनल को साब्सक्राइब करके पास मैं जो बेल आइकन है उसको दबादो मेरा आने वाली इस तरह का भीडियो हिंदिया और उसका साथ बेंगुली में मिलने के लिए और आप लोग ना भीडियो देखते हो साबस्काइब नहीं करते हैं, एक साबस्काइब करने पर पूझ नहीं जारते हैं, और साबस्काइब करने पर और भी आच्छा अच्छा भीडियो में आपको फोवैट कर पाऊंगा, और उसका साथ सेयर करो फ्रेंड का इग मेंबर का स प्रो और फ्राइब जी फोन लॉंच होने जाँ जाँ रहा है मेरेका 14 तरी एक साथ चायना में बेज उसका साथ उसका साथ हम लोग के इंडिया में भी लॉंच होगा तो ये तीन फोन काफी एंटिसिपेटेट फोन होने वाली है और OnePlus 7 की बात क्या जाए तो OnePlus 7 है 6.2 इंच का एक नॉर्माल फोन जिसमें आपको 855 पॉसेसर देखने को मिलेगा और क्यामेरा की बात क्या जाए तो इसमें आपको 48 प्यक्साट का सॉनी का आयमेक्स 590 सेंसर देखने को मिलेगा सेम एज लेड्मी नोट 7 प्रो और उसका साथ सेकेंदरी 5 प्यक्साट डेट सेंसिंग क्यामेरा उसका साथ OnePlus 7 प्रो की बात क्या जाए तो उसमें आपको 6.6 इंच का एक प्वाड एजडी प्लास डिस्प्रेइ देखने को मिलेगा OnePlus की तरफ से ये प्याला फोन जिसमें आपको Quad HD प्लास डिस्प्लेइ देखने को मिलेगा मतलब 2 के डिस्प्लेइ OnePlus का ये प्याला फोन होने बाड़ है OnePlus 7 Pro और उसका साथ इसका camera की highlighted वेसिव इसन बाप किया जाते इसमें आपको ट्रिप्ल रेयर क्यामेरा देखने को मिलेगा जिसमें आपको प्राइमारी 40 एनमाइपिक्स आप सोनी आमेक्स 580 519 सेंसर देखने को मिलेगा उसका साथ दो सेंसर जोत रहेगा वे एक wide angle lens उसका साथ telephoto lens जिसमें telephoto lens आपको portrait mode में काफी आचा फोटो किजने help करेगा उसका साथ lossless 3x zoom देने में help करेगा और उसका साथ secondary जो wide angle lens रहेगा wide angle photo किजने में और depth sensing में आपको help करेगा नेक्स्ट जो phone है उसका 5G edition OnePlus 7 का OnePlus 5G edition जो है OnePlus 7 Pro की तरह है इसमें आपको सिर्फ 5G modem का support देखने को मिलेगा ये तीन phone आपको सबसे पहले इधार देखने को मिल सकता है नेक्स्ट जो company के बात करूँगा ओ है Xiaomi को Xiaomi is mine में कुछ दिन पहले मुनुकुमर जैन ने Qualcomm की office गया था उधर एक tweet किया था उधर से जो उसमें hint दिया था उसने नया कोई phone ले आ रहा है उसको इंडिया की उपर जिसमें आपको snapdragon का latest processor जो हाली में लांच हुआ और उससे देखा जाए तो बहुत ही हाली में लांच हुआ दो ही पोज़ज़ारे 730 और 730G तो मेरा लाग रहा है 730 के साथ कोई phone लांच होने जा रहा है और 730 के साथ phone लांच की बात किया जाए तो आभी ताक आप देखिए Redmi का जो series है पावर साव मी का उसमें आप देखिए Redmi Note 7, Note 7 Pro, Redmi 7, Redmi Y2 सब कुछ लांच हो गया तो बाकी राया एक ही है Mi A3 तो लाग रहा है Mi A3 730 की साथ बहुत जाल लांच होने जा रहा है इंडिया की उपर तो ये एक अच्छा चीज हो सकते है उसका जात मी A3 की बात किया जाती है इधार आपको triple rear camera देखने को मिल सकते है बट हम लोग का एक ही request है इसका battery जो काफी सिखा है तो इसमें अगर 4000 mAh की battery हो जाते है तो काफी अच्छा होगा इसका इलाबा Xiaomi का जो Black Shark है वो इस phone को भी इस में में लांच कर सकते है इंडिया की उपर Black Shark तूट जो है बहुत अच्छा phone है और काफी अच्छा पेसिबिकेसान की साथ gaming phone की अंदर ये आता है और ये भी इस माइने में इंडिया आपको लांच हो सकता है शाओ मी का जब बात होई गया तो Realme का बात करना पड़ेगा क्योंकि Realme है साओ मी का सबसे बड़ा competitor और Realme भी में मन्त में कुझना कुछ करने बाला है क्योंकि Realme के लिए में मात काफी पेसल होने बाली है क्योंकि Realme जो company है Realme उसका जो anniversary में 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 होता है क्योंकि में मन्त में ही पहला साल Realme वान लांच किया था उसके साथ काफी आच्छा चाप फोन उस बाद में आपको लांच होने देखने को मिला था बर इस माहिने में आपको Realme का यूटू लांच होने का चांस सबसे ज्यादा है जो जो लिग की मुताबीत और जो उ इसका एक पसिपिकेसार कॉंप्रम हो चुगा है अभी तक इसका जो सेल्पी कैमेरा ओ इधर आपको 32 में विकसल का देखने को मिल सकता है उसका साथ इधर आपको स्नैप्ड़कों 660 देखने को मिल सकता है यह दो लिग अभी तक पता चाल रहा है और रियल्मी का और एक फोन जिसको लेगा काफी चाचा चाल रहा है और रियल्मी का जो मेल सीओ है चाइनीज सीओ तो उसने रियल्मी का फ्लैक्सिप के बाड़े में बात कया रियल्मी एक्स जो भी लॉंच हो सकते है इस माईने में चीन की उपर यह लॉंच हो सकते है इंडिया की उपर लॉंच होने हर एक मांत में कुछ ना कुछ फोन आप लोग को लांच होने देखने को मिलगा और इसके लिए उसने दो स्रीज लिया एक है A स्रीज और M स्रीज M स्रीज इंडिया के उपर काफी हीट रहा है काफी बिक रहा है M30, M20, M10 उसके सथ ए स्रीज की बात किया जाए तो A30, A50, A70, A80 अल्रेडी लांच हो चुका है मार्केट में बड़ इंडिया की बात किया जाती है इंडिया में आपको A70 तर फोन देखने को मिलेगा बड़ इन देखा जाए M80 भी इस माइने में 35-40 की अंदर लांच हो सकते है और M80 जो एक काफी पॉमिसिंग डिवाइस होने वाली है क्योंकि इदार आपको लेटे स्नैपडागों 730 जी पज़े साथ देखने को मिलेगा उसके साथ रोटीटिंग मेकानिजम जो है उसका उपर इसका क नोकिया की इस माइने में पूछ नया फोन तो लांच नहीं होगा हो गया जो है एक सेवेंटीवान चाइना की उपर ओ इंडिया की उपर 7.1 प्लास की नाम में लांच हो सकता है बाट यह बहुत ही लो है क्योंकि अल्रेडी नोकिया का 7.1 बहुत ही रिसेंट लांच होआ इ इसके लाबार नोकिया का 3.1 प्लास, 2.1, 4.1 यह सब का प्लास भस्तेन भी आसाकते है नोकिया की बारे में उतना उमीद उच्छ लोग को नहीं है और उसके असाथ नोकिया का 9 इस माहिने में इंडिया की पर एक्स्क्लोजिबली लांच होने जा रहा है नेक्स्ट आते है यह सब का्बारे में पिक्सल इस माइने में पिक्सल का दो फोन लांच होने जा रहा हि है एक है पिक्सल3A एक्सल डोनों फोन है एकड़ मीड रेंज मार्केट के लिए और यह एक्स्क्लोजीबली ट्रिवेंट में बॉच्छंड के उपर उसका बाद आती में इंडिया में एक्स्क्लूजिवली फ्लिपकाट की उपर लॉंच होगा तो आभी तक यह जाना जा रहा है और इसका जो पेसिपिकेशन है कापी हाथ तक इसको मीड रेंज मार्केट के लिए बनाया गया इसमें आपको प्वाइसर की बात किया जाए तो इसमें आपको स्नापड़ागों 670 675 नाइटो 7.12 की 710 की अंदर कोई एक वाइसर अभी तक जो डियू मारे उससे पाता चल रहे है और इसका अगर डिस्प्ले की क्या जाए तो इधार आपको 5.45 इंच और 5.6 इंच का दो डिस्प्ले देखने को मिल लगा एक्सल प्लास में 5.6 इंच का और 3A की अंदर आप आपको 5.6 इंच का दिस्प्ले देखने को मिलगा जो इसका मेन हाइलैट्ट है उतो कैमेरा पिक्सेल का कारे आपकर गाइसा और अभी तक पिक्चर सेंपल देखा जाए उससे तो काफी अच्छा पिक्चर होने बाली यह इधात देखने को मिल सकता है नेग्स्ट आते जेन 55 की साथ देखने को मिलेगा और इसका अंदर अभी तक एक रियूमर को मतलब इधार आपको स्लाइडर मेकनिजम जो है वो देखने को मिल सकता है और उसके साथ 6 की बात के आज़ा है तो 6 एक ऐसा फोन होने बाला है जिसमें आपको मिड रेंज का पॉयसर मतलब 730, 730G नहीं तो 712 की तरह वाज साथ देखने को मिल सकता है तो अभी तक यह देखने को पाता चाल रहा है और उसके साथ 6G में आपको काफी आच्छा एक कैमेरा होने बाली है क्योंकि इसका जो टीजर है टीजर सी पाता चाल रहा है और फूब स्कीन का व्यू भी इधार आपको देखन देखने को मिलेगा इसलिए मैं आपको स्लाइडर मेकनीजर का में थी बात किया था उस टीजर की आंदर देखने को मिला मुझको इसलिए नेक्स्ट आते हैं ओनर की आड़े में ओनर लांडन की उपार 21st में में ओनर 20 सीरीस का लोग फोन लांच करने बाड़ा है इसमें और एक है अनर 20 प्रो अनर 20 में आपको तीनों कैमेरा का कॉंबिनेशन देखने को मिलेगा और उसका सार अनर 20 प्रो में आपको चारों कैमेरा की कॉंबिनेशन देखने को मिलेगा और अनर 20 में अभी तक जो डियूमर की मतावित इसमें आपको P30 की प्रो की तरह इधर भी आपको एकड़ एक्क्लूजीव फ्रैक्सिप्स आइमेक्स का 600 सीरिस का कोई एक इमेज सेंसर देखने को मिलेगा और प्रॉसेसर की बात का जाए तो दुनों फोन में क्रीन का 980 प्रैक्सिप्स देखने को मिलेगा यह पाता चाल रहा है अनर की बाड़े में इसका इलाबा जेटी का साब ब्रैंड नुबिया का रेड मैजिक 3 भी लॉंच हो सकते इंडिया की उपार जो एक एक्स्क्लूजीवली गेमिंग फोन है एकडम फ्लैक्सिप का और इसका अभी तक अन्टूटू बेंजमार्क सबसे हाई है 855 पसेसर की वाइस देखा जाए त अभी छोटा मोटा फोन कुछ लॉंच होसात्ते इस माईने में तो आप लोग को आप पाता चल जाएगा हम लोग का वीडियो की तरब से ुआ कुछ भी जानने का जोरू रहतो है और बाइक ह जा फूं अ पर दोक है ज्या पर अन्य जानने में को सब्सक्राइब कारता। मिलने के लिए फिर एक ना वीडियो में मुलाका तो रहा है तते के लिए स्टे से टाटा बाई बाई